हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel Priya real blog. अभी दोपहर के हो रहे हैं दो बज के बीस मिनट और आज पाँच तारीख है। ये जनवरी स्टार्ट 2021 में मैंने कोई ब्लॉग नहीं डाला अब तक, क्योंकि मैटर कुछ हो गया था। तो चलो उस टॉपिक पे बात नहीं करते हैं। अभी दोपहर का टाइम हो गया है और दोपहर के बज रहे हैं दो बज के बीस मिनट। मैं आज का ब्लॉग अभी से स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि ब्लॉगिंग ना कर रहे हो ना तो लगता है कि जैसे कुछ छूट सा गया है, कुछ भूल सा गया है। तो मैंने सोचा चलो दिमाग को करते हैं रिफ़्रेश, ब्लॉगिंग करते हैं अपना स्टार्ट, क्योंकि हम डेली वे अपना दिखाते हैं, डेली लाइफ रूटीन दिखाते हैं, village life style दिखाते हैं कि हम लोग गांव में किस तरह से रहते हैं, किस तरह से अपना काम करते हैं, क्या-क्या करते हैं, वो शेयर करते हैं। अगर आपको वीडियो में इंटरेस्ट हो तभी वीडियो देखें, कोई आपको ज़ोर ज़बरदस्ती करके वीडियो देखने के लिए नहीं बोला जा रहा है इस वीडियो में। आप वीडियो अच्छा लगे तो देखें, वरना नहीं देखें, आपकी मर्ज़ी है। और हम वीडियो बनाते हैं, हमारा काम है वीडियो बनाना, आपका काम है देखना। नहीं अच्छा लगता है तो वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, गांव का लाइफ स्टाइल देखना आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को कंटिन्यू करें। तो आज दो बज के बीस मिनट हो रहा है। आज मैं वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे गांव में जो गन्ना बोया जाता है, किसान लोग जो अपने खेत में गन्ना बोते हैं उनसे कैसे रस निकाल के और गुड़ बनाया जाता है, वो मैं वीडियो आज आपके साथ शेयर करूँगी। जो कि मैंने पिछली वीडियो में बताया है कि मेरे वहाँ गन्ने की छिलाई चल रही थी, तो गन्ने की छिलाई प्रॉपर हो गई है सारी, और दो टाली जो होता है वो चला गया है मिल पे, शुगर मिल पे, और जो थोड़ा सा गन्ना बचा था उसको हम लोग आज पेराई करेंगे और उसके बाद उसका बनेगा गुड़। तो मैं हूँ घर पे और मैं गाय खिला रही हूँ अभी, गाय खिला रही हूँ, दिखाती हूँ आपको गाय। तो मैं खिला रही हूँ गाय, और घर पे कोई नहीं है, दादाजी हैं, तो दादाजी अभी खेत में हैं, उनका कुछ काम था, जैसे कि पुआल जो होता है लगाने के लिए आग, उसको इकट्ठा किए थे, तो किसी से मतलब मज़दूर लगा के किसी को उस पुआल को भिजवा रहे हैं जो जहाँ पे गुड़ पकेगा वहाँ पे। और दादी गाय लगा के चली गई हैं जहाँ गुड़ पकेगा वहाँ पे। मैं बस हूँ, तो मैंने सोचा ब्लॉग स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि चार पाँच दिन से ना बहुत दिमाग ख़राब था। होता है, मैं किसी के ताम झाम में वैसे भी पढ़ने नहीं जाती हूँ, कोई मतलब नहीं होता है। मैं जो जैसे करती हूँ वैसे मैं लोगों के साथ शेयर करती हूँ, को हर्ट करते हैं तो फिर आवाज़ उठाना बनता है। और अगर हम आवाज़ नहीं उठाते हैं, किसी चीज़ को गलत हो और उसको बर्दाश्त करते रहते हैं, तो हमको खुद से फील होता है कि नहीं हमको गलत है तो फिर आवाज़ उठाना चाहिए, और गलत था मैंने बोला, बस यही बात थी। तो मैं अभी दिखाऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। तब तक मैं गाय खिला लेती हूँ, उसके बाद मैं चलती हूँ जब वहाँ पे जहाँ गुड़ पकेगा तब आपके साथ शेयर करूँगी। ओके, तो वीडियो पे कंटिन्यू रहिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ओके, सो, मैं यहाँ जा रही थी और जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया था जब ये पीछे का जो आपने देखा है मैंने जब वीडियो स्टार्ट किया था उस दिन गन्ना नहीं पका क्योंकि उस दिन शाम हो गया था दो ढाई बज गया था तो उन्होंने बोला जिनका मशीन है उन्होंने बोला कि रहने दीजिए आपका ज़्यादा गन्ना है ज़्यादा दो टिप में होगा पकेगा गन्ना तो रात हो जाएगा ऐसा है आप कल मॉर्निंग से और शाम तक का दोनों फिनिश हो जाएगा दो टिप में ही पका लीजिएगा। तो उसके लिए रहने दिया गया। अगले दिन ही मैं जा रही थी दोपहर में ही। लंच मैंने बना लिया था, लंच करके मैं जा रही थी अब यहाँ पे। और बहुत ही अच्छा लगता है गांव में जो लोग होंगे वो लोग देखेंगे तो अच्छा लगेगा। जो शहर से भी होंगे बहुत लोग को village life style देखना बहुत पसंद है। और ये जो कढ़ाई में पक रहा है ना, बड़ा सा ये जो कढ़ाया है उसमें जो पक रहा है उसमें है गन्ना। और एक दादाजी हैं जो घर का काम वाम देख लेते हैं, खेती का, वो कर रहे थे हेल्प और यहाँ वो लगा रहे थे आग। तो ये जो बड़ा वाला कढ़ाया है इसमें पड़ता है छः टीना, यानी कि जो बैल कोल्हू का बीस लीटर का तेल का डिब्बा होता है ना, बड़ा वाला कंटेनर, उससे छः कंटेनर इसमें पड़ता है कढ़ाई में, तब जाके गन्ना एक टिप का होता है। तो इसको एक ढार बोलते हैं, मतलब पूर्वांचल और जो यूपी के लोग होंगे वही ढार समझते हैं। तो ढार का मतलब, एक ढार का मतलब होता है छः टीना, जो बैल कोल्हू का बीस लीटर का सरसों का तेल आता है उससे एक टी, छः टीना का एक ढार होता है। तो दो ढार मतलब था, दो बार इसको पकाया गया। तो ये मैं यहाँ चला रही हूँ। और जब ये पकना बहुत टाइम लगता है, एक ढार यानी छः टीना गन्ना को पका के गुड़ बनाने में मैक्सिमम तीन से चार घंटे लगते हैं, चार साढ़े चार घंटे भी लग जाते हैं, क्योंकि इतना सारा रस होता है जिसको पकाना होता है और उसको गुड़ में कन्वर्ट करना होता है, तो बहुत टाइम लगता है। और यहाँ देखिए मैं ऊपर डाल दी हूँ, देखिए कैसे पक रहा है और कलर कैसे चेंज हो रहा है, गुड़ के कलर में आ रहा है। पहले ब्लैक था, सॉरी ब्लैक था पहले, और अभी पकने के बाद इसका कलर गुड़ में चेंज हो रहा है। तो मैंने यहाँ आ, मतलब मैं दादी से बोली कि मैं चलाती हूँ, तो मैं यहाँ चला रही थी। और मुझे नहीं लगता है कि अपना काम करने में, कोई भी काम हो, अपना काम हो घर का करने में शर्म आना चाहिए, बिल्कुल शर्म नहीं आना चाहिए, क्योंकि हम अपना काम खुद कर सकते हैं। जहाँ हम नहीं कर पाते वहाँ किसी की मदद लें, कोई अगल बगल का, तो अच्छा लगता है, लेकिन जब हम कर सकते हैं तो बिल्कुल अपना काम करना चाहिए। और हम गांव में रहते हैं तो गांव का हर चीज़ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, कैसे क्या क्या होता है। और वीडियो अच्छा लगेगा तो कमेंट करिएगा, वरना नहीं अच्छा लगेगा तो मत करिएगा, क्योंकि ये सब करने के पैसे नहीं लगते हैं। और यहाँ जो है महिया जो बोला जाता है, जब वीडियो जब गुड़ गुड़ बनाने के कंडीशन से 10-15 मिनट पहले ही महिया होता है, जो कि अगल बगल में जो एक घास दिख रहा है ना, वो उसको महिया बोलते हैं, जो गरम गरम खाने में बहुत टेस्टी लगता है।
और मुझे बहुत अच्छा लगता है जो इसमें देख रहे हैं आप लोग, गुड़ में आलू पड़ा हुआ है वो आलू और इसके साथ ही गुड़ का जो कॉम्बिनेशन होता है ना खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है। मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती कितना अच्छा लगता है। अगर आप लोगों ने कभी अपने लाइफ में खाया हो ना तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लेकिन बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं इसका ही वेट कर रही थी कि ये खा लूँ फिर मैं घर चली जाऊँ, क्योंकि शाम का लंच, शाम का डिनर भी मुझे बनाना था, तो मैं इसके लिए वेट कर रही थी और शाम हो गया था। तो पकने में दो टिप पका था, एक टिप का है क्योंकि सुबह जब पका था तब मैं घर पे थी, मैं सुबह का खाना वाना दोपहर का लंच बना रही थी, नाश्ता पानी सब बना रही थी। तो एक टिप का गन्ना पक गया था, ये दूसरे टिप का एक ढार है जो कि छः टीना का है, ये रस का गुड़ बन रहा है। तो यहाँ आलू बहुत ही अच्छे से बॉयल हो जाता है इसके अंदर, और इसके अंदर जो है ना आलू के अंदर जो मीठापन जाता है ये गुड़ वाला, बहुत ही टेस्टी लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ऐसे जब होता है ना बहुत ही टेक्निक होता है इस गुड़ को बनाने में, बहुत ही टेक्निक लगता है। जैसे कि पहले के लोग जो लोग इसको हमेशा से बनाते आए हैं वो लोग को पता होता है कि किस टाइम पे इसको उतारना है चूल्हे से और किस टाइम पे क्या करना है। तो यहाँ जब आलू अभी पक रहा था तो मैं यहाँ बैठी हुई थी और मैं आपको दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा पुआल है और कई सारे बाल्टी लेके हमको आना पड़ा था, क्योंकि छोटे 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 बहुत सारे यहाँ पे होते हैं। जो ब्लैक वाला दिख रहा है ना, इसमें जब गांज बनता है, जब गुड़ का रस डाला जाता है और जब हल्का बॉयल होता है, गांज बनता है, तो ब्लैक वाला पार्ट उसका ऊपर से निकाल के रखा जाता है, जिसको गाय भैंस खाती हैं। और ये थर्ड कंडीशन है, थोड़ा सा बस टाइम बचा है गुड़ बनने में, तो यहाँ एकदम से चलाना होता है, नहीं तो आग लगता नहीं है, एकदम से चलाना होता है और इसको चूल्हे से उतार देना होता है। और यहाँ चूल्हे से उतार दिया गया है। अगर हम चूल्हे पे रख के इसको चलाना स्टार्ट करेंगे लगातार, तो जो आग चूल्हे में होता है उससे ये काला होने लगेगा, और गुड़ जब काला हो जाता है तो इसका टेस्ट बिल्कुल बदल जाता है, जैसे कि जलने टाइप का एक टेस्ट आता है। और अक्सर आप लोग कभी मार्केट में देखे होंगे बहुत ब्लैक सा एक गुड़ आता है और एक थोड़ा सा इस टाइप का ब्राउन गुड़ आता है। तो जो ब्लैक वाला होता है अक्सर किसी मिस्टेक से ही ब्लैक हो जाता है, या फिर थोड़ा सा मतलब इसमें भी बहुत ट्रिक होते हैं कि किस टाइम पे चूल्हे से इसको उतारना है और किस टाइम पे इसको आ, मतलब चलाना है, कितने टाइम तक इसको मतलब कि ध्यान से एकदम पकाना होता है। जैसे हम कोई डिश बनाते हैं ना तो सबका टाइम लिमिट होता है कि इतने टाइम तक प्याज को पकाना है, इतने टाइम तक मिर्च को पकाना है। वैसे ही इसमें भी बहुत टेक्निक होता है। और इस चूल्हे से चूल्हे से उतारने के बाद इसको लगातार चलाना होता है, थोड़ा नहीं तो लगातार अगर नहीं चलाएंगे तो इसका जो थिकनेस है कहीं थिक हो जाएगा और कहीं ऐसे ही चिपक जाएगा। तो सारे हमको गुड़ को जो कढ़ाई में है उसको निकालना होता है, तो इसके लिए बराबर से पहले इक्वल चलाया जाता है। और बहुत ही थिक नहीं है, अभी देख सकते हैं, मतलब आप लोग सोचेंगे कि ये ऐसे कंडीशन पे है और चूल्हे से उतार दिया गया है तो फिर गुड़ कैसे बनेगा। तो नहीं, जिन्हें नहीं पता है मैं बता दूं कि इसी कंडीशन पे गुड़ को उतारा जाता है चूल्हे से और लगातार चलाना होता है, थोड़ा भी रुकना नहीं होता है। जैसे देख सकते हैं कितना फास्ट तरीके से एक जो बाबा हैं जो मेरे घर पे थोड़ा बहुत खेती का काम में हेल्प करते हैं, तो वो चला रहे थे, क्योंकि ना लेडीज़ लोग का मन का नहीं होता है, बहुत ही भारी होता है। और जैसे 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 थिक होने लगता है ना, वैसे वैसे इसकी जैसे बहुत हैवी कोई चीज़ हो वैसे आ, मतलब कि हिलाने पे स्पैचुला जो है बड़ा वाला उससे प्रॉब्लम होता है। और ये जहाँ ये जो आलू डाला गया था वो बहुत ही सॉफ्ट हो गया था, आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप लोगों ने कभी खाया हो तो कमेंट कर दीजिएगा। लेकिन बहुत लोग नहीं खा पाए होंगे, बहुत लोग खाते हैं क्योंकि अक्सर लोग मार्केट से ही गुड़ को ख़रीदते हैं। और अभी तो खिचड़ी का टाइम आ गया, सबके वहाँ लाई जो होता है बनता है तो सबके वहाँ ये ख़रीदा जाता है मोस्टली। और यहाँ देखिए कितना थिक हो गया, बिल्कुल चूल्हे पे रखा नहीं गया है, उसी कंडीशन में मेन जो उतारा गया था उसी कंडीशन में ही चलाया जा रहा है इसको। बिल्कुल भी इसको चूल्हे से उतारने के बाद रुकना नहीं है जैसे कि मैंने बोला, और इस थिकनेस को और भी ज़्यादा करना है। तो जब एक एकदम से ठीक हो गया था और शाम हो गया था तो हम लोगों ने बोला कि लेके चलते हैं इसको घर पे, फिर घर पे बनाएंगे। तो यहाँ इसमें पड़ गया था तिरील और मूंगफली का दाना, जिसको मैंने भून लिया था और भून के मूंगफली के छिलकों के छिलके को निकाल के और अच्छे से फटक के साफ़ करके और तिल और गुड़ को एक में मिक्स कर दिया था। और इस वाले जो गुड़ में जो थिक था उसमें ही मिक्स करके हम घर लेके आए थे और यहाँ गुड़ बन के रेडी है। तो जितना देखने में चीज़ें आसान लगती हैं ना, उतनी होती नहीं है। मार्केट से बस हम गुड़ लाते हैं और सबको लगता है कि बहुत इजी है गुड़ को बनाना, मशीन में बनता है, लेकिन मशीन में गुड़ नहीं बनता है। बहुत बहुत ऐसे जैसे हम लोगों ने अभी थोड़ा गन्ना था तो घर पे बना लिया, वैसे जहाँ ये गुड़ बनता है वहाँ बहुत सारा ऐसा लगा होता है चूल्हा, वैसे बनता है। और एक जैसे प्लांट बोल सकते हैं वैसा बैठा होता है गुड़ बनाने के लिए। तो ऐसे कुछ है, अगर आप लोगों ने ऐसी वीडियो कभी देखी नहीं होगी तो देख लिया है। अगर कुछ भी अच्छा लगा हो वीडियो में तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। और हम अपनी काम खुद करते हैं और शर्म नहीं महसूस करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो।